नमस्कार वालमी की रामायण में सीता के हरण के प्रसंग पर हम चर्चा करेंगे यह राम कथा का सबसे अधिक सम्वेदन शील और जटिल भाव सम्वेगों से भरा हुआ प्रसंग है और इस पर कुछ कहना भी अपने आप में एक अगनी परिक्षा से गुजरना है रामायण की कथा में रावन का वध करने के पश्चात राम विवीशन को लंका के राजपत पर प्रतिश्ठित करते हैं उसके बाद यह प्रसंग आता है सीता की अगनी परिक्षा का आचारी तुलसी एक पंडित और संत थे कभी थे उन्होंने सीता की अगनी परिक्षा नाम से कावी लिखा था उसको लेकर उन पर हमले हुए इसलिए इस पर कुछ भी कहना एक तरह का एक तरह की परिक्षा देना ही मैं समझता हूँ की होता है इसके पहले की सीता की अगनी परिक्षा की प्रसंग पर बात करें मैं कुछ बातें इस पर्ष्ट कर देना चाहता हूँ एक तो पहली बात तो यह है कि वालमी की की जो सीता है पर हमारे इतिहास की रामाण और माभारत जिनको हम इतिहास कहते हैं उन में सबसे अधिक ते जस्विनी और बुद्धिमती नारियों में से एक है उसके बहुत सारे सीता के ऐसे प्रसंग है जिनमें सीता का एक परम तेजस्वी शोर्य से उद्धित रूप सामने आता है और कदाचित लोक चित में लोक मानस में भी सीता की अच्छवी रही है उनके बारे में लोक कता हैं कि उन्होंने शीव के उस धनुष को उठा करके एक तरप रख दिया था जिसको कि बड़े-बड़े शूर्वीर उठा नहीं सकते थे तो एक शत्रियानी के रूप में एक शोर्य से भरी हुई तेजस्विता से संपन नेक ख्षत्रिय रमनी के रूप में उनकी छवी वालमी की रामाण में विशेष रूप से है राम जब वन जाने लगते हैं और वे सीता से कहते हैं कि तुम यहीं रहो क्योंकि तुम वन के जो संकट हैं वहाँ जो विगनबाधाएं आती हैं से लतारती हैं उनको प्रेम में उसने में भर करके और कुछ मजाग भी उनका उड़ाते हुए वे उनसे कहती हैं कि क्या समझकर के तुमने ऐसा क्या कैसे तुमने ऐसा सोच लिया कि मैं वन की विगन बाधाओं को नहीं जहल पाऊंगी तो प्रणयाच्याविवानाच्या परीचिक्षे पर आगवं प्रेम के कारण और अपने स्थीत्व के स्वाविवान के कारण राघहो यारामचंदर पर आक्षेत किया उनको लताडने लगे और कुछ उनोंने हसी भी वड़ाई राम की जो प्रेम में वेकर सकती थी किम्त्वा मन्यत वैदेह पिता में मिथिला अधिपः क्या सोच करके मेरे पिता मिथिला नरेश ने मेरा हाथ तुमारे हाथ में दे दिया राम जामा तरम प्राप्पे स्त्रियम पुरुष विक्रहम उन्होंने तुम को जामा ताया दामाद अपना बना लिया तो पुरुष के वेश में इस्त्री मुझे लग रहे हो ऐसा हसी में वे कहती हैं और वे कहती हैं कि अगरतस्ते गमिश्यामी मरदनन्ती कुशकंटकान में तुमारे रास्ते के कुशकांटे रोंदती हुई तुमारे आगे-ागे चलूँगी और यही सीता करती भी है उसी तरह से वनमें जाती है उसी तरह से उत्साव में भर करके बहुत जिजीविषा से भरी हुई एक नारी है वो चुई-वुई जयसी नारी नहीं है लजजशील उसतरह की नारी नहीं है जो कि दो قدم चलने पर भी एक पसीना उनको आ जाता है जैसा कि बात के कवियों ने बहुत वर्णन किया उनकी सुखमारता का, सिया सुखमारी का बालमीक रामन की सीता ऐसी नहीं है तुलसी की सीता तो राम से गड़गड़ाते हुए कहती हैं कि मुझे ले चलिए मैं आपकी दासी हूँ और साहिब सील सुजान मुझे आप ले चलिए नहीं तुमें जिन्दा नहीं रहे पाऊंगे इत्यादी रामन जब भरण करके ले जाता है इसी सीता का वालमीकी की जो सीता है तो वे उससे जूचती हैं, उसको वे धकेलती हैं, उसको जड़कती हैं, उसको चुनोती देती हैं, वे कहती हैं कि तौम पुनर जम्वुका सिम्हीम, माम अभी लशसी, माम है इच्छसी दुर्मते, है दुर्मती, तू सियार की तरह मुझ सिम्हीनी की कामना कर रहा है। प्रसंग और हनुमान तो बहुत ही विवेक संपन समझदार ज्यानी और पंडित हैं वालमी की रामायन में और उनको राम दूद बना करके सीता की कोच के लिए भेचते हैं हनुमान अशोकाटिका में पहुँचते हैं सीता को बहुत देखते हैं तो एक जलत में ही वे समझ लेते हैं कि सीता हैं क्या और हनुमान जो यहां सोचते हैं सीता को एक जलत में देख करके तो उसमें वालमी की क्या सोचते हैं सीता के बारे में हनुमान के मूँ से वालमी की बोलते हैं क्या बार सागर भी अपनी सीमा का लंगन नहीं कर सकता जिस तरह से कि सागर अपनी सीमा नहीं लांग सकता इस उशालाक्षी सीता के लिए एक सीमा के बाहर नहीं आ सकता है, जो अपने ही तेज से अपने आपको संभाले हुए, अपने आपको प्रक्षित किये हुए है, नई शक्या सदुष्टात्मा मनसा भी मैथिली, वो मन में सोच भी नहीं सकता है कि सकुछ हुए है मैथिली को, यहां भी वो प्रावपसरपूरवग धर्षधादू का प्रयोग किया है जिस वालमीकी ने जिसकी चर्चा में, अहल्या के प्रसंग में कर चुका हुए, तो मन में भी इसको प्रदर्शित करने की बात सोची नहीं सकता, कोई आदमी सोची नहीं सकता है इसको, इसी तेजस अस्यागते जगत चापी, इस सीता के लिए वे संसार को यदि उलट पुलट करके रख दें, तब भी वह ठीक ही होगा, इसके लिए कुछ भी किया जा सकता है, राज्यम वा त्रिशलोकेशू सीता वा जनकात मजा, त्रहलोग की राज्य मखिलम, सीता या नापनुयाद कला तीनों लोगों का राज्य एक तरफ और सीता एक तरफ, तो सीता की एक कला भी नहीं पा सकता है, त्रिलोकी का राज्य भी, हनुमान ऐसा कहते हैं, उमर का एक लिए ड्मा काव भी है, उसमें बताया गया हमको की एक प्रसंग आता है, बहुत भेंकर लड़ाई होती है, हेलन के लिए वह अभी एक अपरत नारी है, उसको पेरिस खरन करके ले जाता है, और ट्राय का महा युद्ध होता है, उसी तरह का भेंकर युद्ध होता है, तो युद्ध जब समापती पर है, उस युद्ध में बहुत मार काट हुई है, थोड़े से कुछ लोग बचे रह गए हैं, जो बचे रह गए हैं, उनमें से कुछ बड़े बुड़े लोग, बुजुर्ग लोग, ये सोचते हैं कि देखा तो जाए कौन सी स्त्रीवा है, जिसके पीछे इतना सब भेंकर युद्ध हुआ है, इतना सरवनाश हुआ है, तो वे एक बार अपने महल के जरोके से जह कुछ भी नहीं है, उतना ही और भी हो जाता है, तब भी कोई बड़ी बात नहीं होती, तो ये एक बात है, सीता की इतेजस्विता को ले करके, और दूसरी बात यह है कि रामायन अधर्म पर धर्म के विजय की कता है, असत्य पर सत्य के विजय की कता है, लेकिन इसके साथ व और राम के प्रेम की, एक अनन्य प्रेम की, अनन्य निश्ठा की कथा भी वा है, इसके बहुत सारे प्रसंग हैं वालमी की रामायन में, बात के कवियों ने वर्णन नहीं किया भगूती को छोड़ करके, और किसी का साहस भी नहीं हुआ, राम फिर देवता हो जाते हैं, इश् रिशिद रष्टी से वालमी की सीता और राम की प्रेम की अनन्यता का चित्रण करते हैं, रोहिणी व शशांक है न, राम संयोग मापसा, राम से सीता ऐसे ही मिली जैसे कि रोहिणी शशांक से, चंद्रमा से मिली, दोनों एक दूसरे से एकात्मिका अनुभव करते थे, रा वेदेही मेरे भीतर और में वेदेही के भीतर, ममा पी भाव सीतायां सरुथा भी निवेशिता, वेदेही का भाव मेरे भीतर और मेरा वेदेही के भीतर, हर तरह से एक दूसरे में एकमेक हम हो गए हैं, ऐसा राम कहते हैं, सीता भी यही कहती है, अन्योन्या रागवे नाह भासकरेनव प्रभाय था मैं राम से इस तरह से अन्योन्य हो गई हूँ एकमेख हो गई हूँ जी सरजरी सूरचrement से उसके किरणे यही उबार राम भी सिता के प्रति अपना मनोभा प्रुगट करते हैं वे भी यही बात कहते हैं इसी उबार वाल्मी की बनती है वालमी की रामायन में उस रूप में यह देखा जाना चाहिए और हनुमान जो की बहुती सूक्ष्म दर्शी हैं, पंडित और ग्यानी हैं वो समझते हैं इस बात को, कि यह लोग कितना, यह दोनों कितना एक दूसरे को चाहते हैं, तो सीता को देखते ही वो कहते हैं, राम को भी देखते रहें, उनके साथ रहें, तो जानते हैं कि राम की मन में क्या है, तो सिता को जैसे ही वो देखते हैं, तो कहते हैं कि इस देवी का मन उस राम में, और व राम का मन इस देवी में प्रथिश्ठित है. उसके बाद उसके आगे उर भी बड़ी बात हो कहते हैं, व धरात्माराम उसी कारण से जिंदा है, उसी वज़े से वो जी रहे है एक एक ऐ क्षण. तो ये बात एक तो ध्यान में इस प्रसंग को जब हम विचार करें सिता की अगनी परिक्षा के प्रसंग को तो इस संदर्व को भी ध्यान में रखा जाना चाहिए तीसरी बात यही कि राम जो आलमी की रामायन में है वे एक अत्यन्थी सम्वेदनशील मनुष्य हैं इसनेह ममत वासल्य उनके भीतर भरा हुआ है चिंताएं अपने पिता के लिए अपनी माता के लिए माताओं के लिए जिस तरह से उनके मन में हैं सीता के लिए जितनी परवाह उनके मन में है, यहां तक कि जो अपने अनुचर हैं, उन सब के लिए जितनी गहरी संवेदना राम के भीतर है, उसकी एक जलक हम एक प्रसंग से जान सकते हैं, कि हनुमान सीता का संदेश लेकर कि अशोक वाटिका से लोटते हैं, अब राम को बताते हैं कि मैं सीता से मिला, तो राम को कैसा लगा होगा, इसकी तो एक कल्पनाती थे कि जिसकी चिंता में वो किस तरह से दिन रात बिता रहे थे, उसकी पत्नी की प्रिया की खबर लेकर कि हनुमान आ गए, तो हनुमान वहाँ पर जब राम को ये सब बताते हैं, तो राम उनसे एक बात कहते हैं, प्रिशनशा करते हैं कि तुमने बहुत बड़ा काम किया, इसके बाद वो एक बात कहते हैं, कि मैयेव जीरनताम यातू, यत तवयोप कृतम हरे, हे हरी हे वानर, तुमने जो बड़ा उपकार मेरे लिए कर दिया, वो मेरे भीतर ही जीरन हो जाए, मैं उसको पचा जाऊँ, मैं अपने भीतर उसको पचा करके रखे रहूँ, और कभी वो बाहर न निकले, क्यों कहते हैं राम उसा, वो कहते हैं कि, मैं कभी यह सोच भी नहीं सकता, कि तुम्हारा इसके बदले में मैं कुछ कर दूँ, क्योंकि जैसे ही मन में यह बात आती, कि इसके बदले में तुमारे लिए मैं कुछ करूँ, तो उसके साथ यह बात जुड़ जाती है, कि तुम्हारे उपर भी कुछ विपत्ती आएगी तो कभी मैं न सोचूं तुम्हारे लिए कि मुझे तुम्हारे लिए कुछ उपकार करना पड़ जाए क्योंकि नरा प्रत्यूपकारार थी विपत्ती भी कांग्शती पिर राम ही कह सकते थे और और किसी नने कहा और किसी नने नहीं إ moaria क्ये नहीं सौचा जो सामॉनियूशिए उनको जयसे यह सोच रहें कि इसके बदले में क्या करदें वे अपने उपकारी का कुछ अशुब सोच जाते हैं उसके साथ llevar इसने संवेधन से भरे हुए हैं कि वे कहते हैं कि जैसे ही सोचूंगा तो मेरे मन में तो भीतर कहीं न कुछ उस प्रत्युपकार के साथ में विपत्ति की कांग्षा आजाएगी कि तुम्हारे उपर विपत्ति पड़े तो मैं तुम्हारा प्रत्युपकार करूं तो प्रत्युपकार करने की ब बड़ा संकट का प्रसंग भी है इसके साथ एक आखिरी बात यह भी है कि मैं जहां तक समझता हूँ यह जो सीता की अगनी परिक्षा का प्रसंग ही वह केवल सीता की ही अगनी परिक्षा का प्रसंग नहीं है वह राम की भी अगनी परिक्षा का प्रसंग है इस पर असामत ही ह सकती है इसके बाद इतनी भूमिका के बाद हम जिस तरह से सीता के अगनी परिक्षा का प्रसंग वाल्मी की रामायन में हैं उस पर बात करेंगे रावन का बद हो चुका है राम के मन के भी तर कहीं बहुत गहरी ललत तो है ही कि सीता को देखें इतने साल के बाद कितनी विरह विधा वाल्मिके ने उनकी चित्रित की है अत्यंत मार्मिक राम की विरह का जो वरणन है सीता के हरण के बाद तो सबसे करुण मार्मिक प्रसंगों में है पूरी वाल्मिके रामायन में उसको करुणा की कविता कहा जाता है तो लेकिन रावन मारा गया सीता की कोई चर्चा नहीं है, राम कहते हैं कि राउन का अंतिम समस्कार किया जाए विबिशन को समझाते हैं कि रो मत जो मंदोदरी और आक्षस इस्तिया रो रही है उनको समझाते हैं अंतिम समस्कार की सारी विवस्था कराते हैं फिर लक्षमन से कहते हैं या विविशन का राज्याभी शेक कर दिया जाए तुम जाओ, राम तो सेम किसी नगर में जा नहीं सकते, तो लक्षवन को भेजते हैं, लंका की इसका राज्याभी शेक, तुम ये जल गट में लेकर के जाओ, करवाओ, संपन्द करवाओ, इतना भी याद उनको नहीं आता रहां लक्ष्मन से कहने का कि मेरी प्रिया सीता है उससे भी देखते उए आना की कैसी है वह इस समय कुछ नहीं कहते हैं չूए याद ही नहीं करता सीता को शायद एक दो दिन तो भी थी जाते हैं, रावन का अंतिम समस्कार होता है, विविशन का राज्या विशेक होता है, कहीं सीता की कोई चर्चा ही नहीं, विविशन का राज्या विशेक होने के परश्चा जब लक्ष्मन लोट आते हैं और बताते हैं कि राज्या विशेक संप क्या संदेश देना ये नहीं बताते है सिता से जाकर कि मेरी और से कहना जो कहना है वो हनुमान ही जानते हैं राम कहते भी क्या इतना सब हो जाने के पश्चात अपनी स्त्री का हरण हुआ इतनी सब वेदनाएं छेली उसे जब मिलने का समय आ रहा है तो क्या कहा जाए क्या कह पाहिए वे थो हुनुमान चले जाते हैं और पर अनुमान उस तर्हे नई जाता है उजय को होटा नहीं स्लुम嫁आदा पुट है अ afford गया क्या शत्ता है रह चाह्या दूत के रामण में दो-तीन ही इस तरह के चरीतर हैं जो की जितने बड़े ग्यानी, समझदार, जानकार हैं उतने ही बड़े विवहार में निपुन भी है रामण भी उसी तरह का है, ग्यानी है, विवहार में निपुन है लेकिन वो अभिमानी है, हनुमान अभिमानी नहीं है और हनुमान कदाचित हमारे इतिहास के सबसे बड़े संदेश वाहक भी है वे सबसे बड़े राजदूत एक तरह से हैं हमारे रामण और माहभारत इन दोनों इतिहास काव्यों में तो लंका कान के 101 में सर्ग में हनुमान सीता के पास जाते हैं और ददर्श शशिना ही नाम साथंकामी व रोहिनी चंदरमा से बिछ्ड़ी वी रोहिनी की 처eed से आतंक में भरी हैवी सीता को रूमान ने देखा राम जो कहने में सब उचा रहे थे जो नहीं कह पा रहे थे, वह हनुमान सीता से कहते हैं, बहुत नपेतुले शब्दों में, 101 में सर्ग के श्लोक संक्या 7 से 11, कुल पांच श्लोकों में हनुमान सीता का संदेश, सीता को राम का संदेश बताते हैं, प्रिश्टवाच कुशलम रामो वीरस तवाम रगुनंदना, अब रवीत परमप्रीत है, करतार्तेनांतरात्मा, वीर रगुनंदनराम ने आपकी कुशल पूछी है, और अतिनत प्रसंद होकर के करतार्तंतरात्मा के साथ में आप से ये कहा है, हे देवी मैं तुम्हारा प्रिय समाचार बता रहा हूँ मैं तुम्हारा भिनंदन करता हूँ बदाई देता हूँ इस युद्ध में मेरी विजय से हे धर्मग्या सीता तुम बदाई की पात रहो मया यलब्द नित्रेणा ध्रतेन तव निर्जये प्रतिग्येशा विनिस्तीरना बद्वा सेतुम महोद धव इतने दिनों मैं सोया नहीं तुमको फिर से पाने की ही हमेशा सोचता रहा मैंने अपनी प्रतिग्या पूरी की सागर पर महा सागर पर सेतु बांद करके अब तो लंका का राज जी विविशन के हाथ में है विविशन को मैंने सोब दिया है तो डरने की घबराने की कोई बात नहीं तदाश्वसी ही विश्वस्ता स्वग्रहे परिवर्त से इसलिए आश्वस्तर हो विश्वस्तर हो अपने घर में अब तुम हो अयम चाब्धेती समरस्टतस्तत द apologise समद सुकह और यह हरशित राम तुमारे दर्शन का उद सुखत तुमारे पास आही रहा है यह हनुमान अपनी और से कहते हैं राम ने इसा कुछ नहीं कहा राम जाते ही नहीं लंका तो हो जाएंगे भी नहीं लेकिन राम हनुमान नहीं सोच चकते कि राम नहीं जाएंगे सीता से मिलने ऐसे समय में भी राम को तो लपक करके चले जाना चाहिए ठीक है उन्होंने संदेश जनने के लिए कहा तो संदेश मैंने सुना दिया लें इसके बार तो राम जाएंगी ऐसा सोच कर के अनुमान उनकी और से कह देते हैं कि अब मैं आ ही रहा हूँ सीता तुम्हारे पास 嘆ँ राम की और से भर कह देते हैं सिता हर्ष से बहुत गदगद हमें बोल ही नहीं पाती हैं, अवाक रहे जाती हैं, आशू उनकी आफों से बह रहे हैं, हनुमान कहते हैं कि किम्तवम चिंतयसे देवी, किम्तम माम नाभी भाशसे, ए देवी आप क्या सोच रही हैं, और मुझसे बोल क्यों नहीं रही हैं, मिठा मिठा तो आप ही बोल सकती हैं, और जब देखते हैं कि सीता कुछ नहीं कह पा रही हैं, तो हनुमान एक तरह से मजाकसा करते हैं, यह हनुमान की एक तरह से समझधारी है, कहां कुछ बात को किस तरह से मोड़ना है, तो वो सीता से कहते हैं कि है माताब मेरा एमन हो रह सिता हसकर कहती हैं कि यह तो दासियां है इनको क्या करना इनको क्या बिगाड़ना बहुत सुन्दर ढंग से वो कहती हैं कि जो विधय है उसका कोई दोश नहीं हुआ करता स्वामी की आग्या से जो कुछ वकर रहा है फिर हनुमान कहते हैं कि कुछ जो संदेश आपको देना हो तो आप दे दीजिए सिता तीन शब्द ही कुल कहती है अब रवी द्रश्टु मिच्छामी भरतारम वानरोत्तमा हे वानरोत्तम मैं अब अपने पती को देखना चाहती हूँ सुनकर के हनुमान चले जाते हैं राम को आकर के वे सिता का संदेश बताते हैं राम यह सुनकर के वालमी की कहते हैं कि राम की आखें बराईएं वे एकदम मोन रह गए उन्होंने लंबी सांस छोड़ी नीचे निगाह किये वे उन्होंने विवीशन से कहा कि सिता को इसनान करा करके दिभी अंगराग लगा करके यहुशित करवा करके यहां ले आईए विवीशन जाते हैं और अपने अंतपूर की इस्तियों से कहते हैं कि सिता को अच्छी तरह से सज़ाद जाकर के राम के पास ले चलना है सिता मना करती हैं कि मुझे कुछ इसनान नहीं मुझे कुछ अंगराग नहीं कुछ साज सज़ा नहीं मुझे आप ले चलिए लेकिन उनको समझाती हैं जब रानिया अंतपूर की इस्तियों तो वे तैयार होती है उनको शिवीका में बिठा करके पालकी में बिठा करके ले जाया जाता है यह भूमिका के लिए इतना पसंग बताना आवश्यक था तो सिता आराम के पास लाइ जा रही है राम को बताया जाता है की सिता आपके पास आ रही है ताम आगताम उपश्रुत्य रक्षो ग्रह चिरो शिताम राक्षष के गर में इतने समय तक रही उस सिता वो आया हुआ जानकर कि वो आ रही है जानकर कि हर्षो देन्यम जरोशष्य त्रयम रागव माविशत हर्ष दीनता और रोश ये तीनों भाव राम के भीतर एकदम से गड्ड मड्ड हो गए इसको भाव शबलता कहते हैं काविशास में कई भाव एक साथ दो तीन भाव याव दस पंद्रा चार पांच भाव एक साथ मन में गड्ड मड्ड हो करके उठते हैं तो ये विचित्रे मिक्स फीलिंग्स की ये जो दशा होती है उसको हमारे काविशास्तर में रसद्धवनी में भाव शबलता कहा गया है अना कि ये वाल्मी की कविटा है कि रसद्धवनी की कविटा नहीं है वो तो सीदे सीदे भाव के नाम लेकर कहते हैं की हर्ष भी दीनता भी और रोष भी एक साथ गुसा भी आया दीनता भी कि कि इतना जेलना पड़ा मुझे और सीता को है सोच करके वो हर्ष तो होना ही था कि इतने समय बाद मिलने का अवसर सीता से आ रहा है तो एक अंधर की तरह से ये परसपर विरोधी भाव राम के वितर उठे तो सीता को पाल की में उनके पास लाया जा रहा था बहुत सारे राक्षिसों की रिक्ष और वानरों की भीड मच गई भगद चल होते हैं उनमें राक्षिसों में उसको देखने की उसका दर्शन पाने की उत्सुकता थी जिस तरह से की हेलन का दर्शन पाने की उत्सुकता जो युद्द्ध से बचे हुए लोग थे उनके भीतर कभी जागी तो हाथों में बेतलिये कंचुकी उन्हें पीट करके हटा लगे तो राम से देखा नहीं गया और एकदम से गुसा जो उनके भीतर कहीं था उभड़क उठा विभीशन से उन्होंने कहा कि यह क्या कर रहे हो यह मेरे अपने लोग हैं इन में से कई इस सत्कार आहा इसलिए इसकी लाज है घर में रहना कीमती वस्र पहने ऑना त्रियर स्क्रियां में आना ठककर के लाया जाना महलों में रहना और राज सत्कार के साथ लाया जाना या सब उसके चरित्र का सूचक नहीं है तो न व्यसनेशु न क्रच्छेशु न युद्धे न स्वयमवरे न क्रतवनो विवाहे न क्रतवनो विवाहे चा दर्शनम दुश्यते इस्त्रिया विपत्ति के समय, संकट के समय, युद्ध के समय, स्वैमवर के समय, यग्य के समय, विभा के समय, इस्तरी निराबरण यदि लाई जाती है, राजरानी चाहे हुआ हो, तो उसके दर्शन में कोई दोश नहीं है, दर्शने इस्यान दोश इस्यात मत्समी पे विशेशता, मेरे पास उसको लाया जा रहा है, वो मेरी पत्नी है, तो उसके दर्शन में सब लोग उसको देखें, इसमें दोश क्या है, तो क्यों पाल की में बिठा करके उसको लाया जा रहा है, Raam कुछ गुसे में ऐसा कह रहे हैं, इसलिए उनके जो हितेशी हैं, वो बहुत चिंतित हो जाते हैं कि इस तरह से क्यों बोल रहे हैं वालमिकी कहते हैं कि हनुमान, लक्ष्मन, उसुग्रीव ये तीन लोग बहुत व्यथित हो गए राम को इस तरह से बोलते देख करके राम ने जो कहा उसमें कुछ अनुचित नहीं था लेकिन जिस भंगिमा के साथ वो कह रहे थे, बोल रहे थे उस से चिंतित हुए ये लोग तीनों कम से कम ये तीन उनके उसमें शुप चिंतक थे ये वालमिकी कि ये शब्दा वली है, यह बहुत ध्यान देने की है कि राम के कलत्र निर्पेक्ष जो दारुन इंगित थे कलत्र शब्द का प्रयोग किया है, जिसका हम अहलिया के प्रसंग में अन्य प्रसंगों में प्रयोग देख चुके हैं, नपुनसक लिंग में पतनी के लिए ये शब्द आता है तो एक बेजांदार वस्तू का भी उसमें कहीं न कहीं भाव रहता है तो कलत्र समझकर के निर्पेक्ष होकर के जैसे वो बोल रहे हैं उनके चेरे पर जो दारुन इंगित है जो एक तरह का दारुन भाव है, उससे लोग थोड़े डरे तो अप्रीत मिव सीतायां तरक यंतिस्म रागव तो रागव को सीता के प्रती कुछ अप्रीत सा जानने लगे क्यों शायद खुश नहीं है, अप्रीत हैं सीता को ले करके बारी एकसी शब्दा वली है और बहुत समझने के लिए छोड़ देती है उसकी अनुगूंजे हैं हमारे भीतर फिर सिता आती हैं राम के पास लज्जयात तोली अंती स्वेशुगात रेशु मैथिली विभीशने नानुगता भरता रमसाभिवरतत लाज से अपने ही शरीर के भीतर सिकुडी सिम्टी जाती ही सी मैथिली विभीशन जिसके पीछे पीछे आ रहे थे वह अपने भरता राम के पास आई सावस्त्र समुरुद्ध मुखी लज्जया जनसमसदी उस जब अपार जनसमू के बीच में अपने आचल से अपना मूँ ढखे हुए लज्जा के कारण राम को सामने देखकर के रो पड़ी रुरोदासाद्यवर्तारम रो पड़ी आरि पुत्रेत आरि पुत्रेती भाशनी आरि पुत्र इतना शब्द उसके मूँ से निकला और रुलाई पुट्पड़ी उसी तरह से तीन भाव परस पर विरोधी सिता के भितर भी घुमरते हैं इसमे आच्य प्रहरश आच्य इसमे आच्य पती देवता पती को देव मानने वाली वा सिता पिसमे के कारण इतने समयवाद राम को सामने देख करके जो चकित होने का भाव है उसके कारण प्रहर्ष अत्यधिक हर्ष में आलादित होने का जो भाव है उसके कारण और इसने के कारण सीता रोपड़ी इसने के साथ में उदेख्षत मुखम भरतु मुँ उपर किये राम को अताक्ती रही सोम्यम सोम्यतरानना यह भी शब्द बहुत ध्यान देने के हैं अपने पती के स सोम्यतर मुखवाली सीता ताक्ती रह गई जहां विविशन जहां सुग्रीव अनुमान और लक्षमन देखते हैं कि राम के चेहरे पर तो कुछ दारुन कुरूर सा भाव आ गया है क्रोध छलक रहा है सीता के मन में राम के लिए इतना प्रेम है कि जानती है कि यह क्रोध मे मेरे लिए क्रोध नहीं है सच मुच में तो राम को सोम में रूप में ही देखती हैं कि वे सोम में हैं और सीता उससे भी सोम में हैं सोम में तर मुखवाली वे हैं तो यह वालमिकी जो जानते हैं दोनों को परक चुके हैं इसलिए वालमिकी के लिए कहा जाता है कि वो तो उ सब भड़कता है रुसीता से कहने लगते हैं यह हमारे इतिहास के सबसे क्रूर कथन हैं जो किसी पती ने अपनी पत्नी के लिए कहे होंगे और वालमिकी की रामायण में ही यह हैं बात की रामायणों में कृतिवास रामायण को छोड़कर के कदाचित और कोई रामायण में और किसी कभी ने अपनी रामायण में जिन्हों ने रामायण पर कावी लिखे इस तरह के क्रूर कथन राम के मुझे नहीं कहलवाए विसाहस ही नहीं कर सकते थे कि राम के मुझे यह सब कहलवादें जो कि उन्होंने इतिहास में सचमुच में कहा होगा सिता के लिए कृतिवास ने जो कहलवाया तो उन्होंने इससे भी जादा ही कहलवाया है लेकिन उसका संदर बेगदम बदल जाता है उसके भाव ही बदल जाते हैं वहां तो सब लीलाएं होती है यहां लीला नहीं है यह एक मनुष्य अपनी इस्तरी से यहां बोल रहा है तो राम कहते हैं कि एशा सी निर्जिता भद्रे शत्रुम जित्वा मया रणे यह भद्रे शत्रु को जीत करके मैंने तुम को जीत लिया युथ मैं परुषाद यद नुष्ठेयम तदेद दुमु तदेद दुपपादितं जबने परुष्य मैं मुझे करना चाहिए था और मैंने कर लिया मैं अपने अमर्ष के मेरे भीतर जो वैर का भाव था उसकी अंत पर पहुँच गया उसको मैंने चुका दिया धर्षणा को मैंने धो दिया यहां भी द्रश धादु का प्रयोग है उसी तरह से इस्त्री के प्रतिचों धर्षणा जो जबरजस्ती की गई उसका पाप मैंने धो दिया अव मानश्य शत्रुष्चे मया युकुपद उद्धरतौ अपमान को और शत्रु को मैंने एक साथ उखाड फेंका है यह सहुपतिय लंकार कहलाता है जब दो उखमान या दो अपमेयों के लिए एक ही क्रिया का प्रयोग करते है तो राम कहते हैं कि अपने अपमान को भी म राज मेरा सफल हुआ अश्रम जो राम कभी अपनी वीरता का बखान नहीं करते कहीं पर वाल्मिकी रामायन में वे अपनी इस्तरी को जो कि एक निरी भाव से उनके सामने उपस्थित है वे इस तरह से उससे बोलते हैं पहली बार कदाचित अपने शोरी का बखान वे इस त में जैसे अपने आप पर मेरा काबू नहीं रह गया था या तुम को मुझसे विरहित करके हरण करके चंचल चित वाला जो राक्षस ले गया वह भाग्य से हुआ दोश आज मैंने अपने पूरुष्चे उसको जीत लिया इसके बाद किस तरह से मैंने अपने अपमान को दो दिया है किस तरह समुद्र पर सेतु बंधवाया और लागा किस तरह से मैंने लंका को कुचल डाला किस तरह हनुमान का सुब्रीव का सारा शोरी और वीर ये सफल हुआ इस सब कि वे बात करते हैं विबिशन की बात करते ह कहीं बीतर था उसकी बात तो करते ही नहीं है। यह सब कुछ और बातें करने लगते हैं। जो कि शायद कहना नहीं चाहिए थी इस समय राम को। वार्म की कहते हैं कि राम यह सब कहते जा रहे हैं। सीता एक भैवी ठीरनी की तरह आँखे पाड़े उन्हें ताक रही हैं। उनकी आँखों से आसू बह रहे हैं। उनको यह रोते देखकर राम के वितर और भी अधिक क्रोध भड़क उठता है जिसे धदकती आग में खी ड प्रांद होने के लिए हैं सब किया। प्राप्त चारित्र संदेहा ममः प्रती मुखेस थिता। तुमारे चारित्र प्रसंदेह किया गया था तुम अब मेरे सामने खड़ी हो वही सीता। दीपो नेत्रा तुरस सेवा प्रती कूला सिमे धड़म। जिसे जिसकी आँख आ उसके सामने तेज रोशनी लाई जाए इस तरह से तुम मेरे सामने अब खड़ी हो। यह दुरलब अच्छूती उक्मा है जिसको आयोनी अर्थ का विशास्त्र में कहा जाता है उस तरह का अर्थ यह है। अगर तेज रोशनी तेज तिया बल्ब चला दे सामने तो आखों क कुछ इस तरह से बुरा लगता है उस तरह से तेजस्वी रूप तुमारा मेरे सामने हैं मैं नहीं सह पाता इसको ऐसा राम कुछ कहते हैं फिर तो वे बहकी जाते हैं शायद यह राम नहीं कहना चाहते थे यह राम नहीं कह रहा है वस्तिता यह सारा समाज है जो हजारों प्राक्षिसों की भीड़ वहाई खटी कोतुक से देख रही है कि क्या कहेंगे, वो समाज बोल रहा है, वो रूडियां बोल रही है, परमपराएं बोल रही है, राम के भीतर से, शायद धर्म बोल रहा है, धर्म के नाम पर जो कुछ होता है वह सब बोल रहा है, तो राम कहते हैं कि अब मेरी ओर से तुम्हें चूट है, दसों दिशाएं तुम्हारे लिए खुली हुई है, कौन पुरुश ऐसा होगा जो कि पराएगर में रह चुकी, इस तरी को वापस स्विकार कर ले, रावन के अंक से गिरी हुई तुम, उसकी कलुशित द्रश्टी का पात्रवनी हुई तुम, मैं कैसे तुम्हें स्विकार कर सकता हूँ, स्विकार करके मैं कैसे अपने ऐसे मैनी उकुल पर दाग लगा दू, मुझे अब तुमसे कुछ लेना देना नहीं है, तुम लक्षण के पास जाना हो, चली जाओ, तुम भरत के पास, सुग्रीव के प पम या अगनी के समान इन वचनों से लेकिन वालमी की सीता ऐसी नहीं है कि उत्तर ना दें बहुत सधा हुआ और बहुत तेजस्वी भी और बहुत गंभीर उत्तर भी सीता यहां राम को देती है एक सो चार्में सर्ग में युद्धकांड के वाक्षल्य इस्तई रूपक है यहां पर वाक्षल्य में और शशल्या में उत्प्रेक्षा है वाणी की बर्ची वाणी रूपी बर्ची से जैसे गोया की घायल हुई सीता ने राम को उत्तर देना शुरुकिया धीरे धीरे उसने कहा गुस्से में भरके उस तरह से नहीं बोली लेकिन एक एक बात बहुत सदा हुआ जवाब राम की राम ने जो कुछ कह दिया उस सब का और यह जानकर के ही सीता बोल रही है कि राम नहीं बोले यह तो जो कुछ समाज है वो बोल रहा है उनके मात्यम से जिस राम ने मुझे से प्रेम किया जिस राम ने मुझे चाहा वो है कहीं मौजूद बीतर लेकिन वो नहीं बोला है इस समय यह समझ करके सित्ः बोली है बहुत मारमिक भी पूरा यह सित्ः का उत्तर है तो कहती हैं कि इस तो साधारन सामान ये कोई आदमी छोटा आदमी छोटी इस्त्री के लिए कोई बात कहे दे सम ऐसी बात कैस来 वित तुमने कह दी, अकारण शोत्र दारुण यह बात कह दी, श्लोक अम में नहीं पढ़ूंगा, और इतना सब इतिहास रचनेने के बाद मैं भी एक साधरन इस्त्री नहीं रही, तुम भी एक साधरन सामान नी मनुश्री नहीं रहे गए, ना तथास मी महाबा हो, यथा तुम आ शंका कर रहे हो, यद्यम गात्य संसपर्शम गतास्मी विवशा प्रभू, ये प्रभो यदी मेरे शरील को चू लिया है किसी ने, तो कामकारो नमे तत्र, दैवम तत्रा पराध्यती, उसे मेरी तो कोई इच्छा नहीं थी, उस तो भाग्य की बात है, मद अधीनम तु, य उसको लेकर के मैं क्या करती, पारधर्शी भाषा में बींदता हुआ, सत्य सीता कहती है, कि यदि यही भाव सेच्छमी में तुमारे मन में मेरे लिए था, जब हनुमान को दूद बना करके तुमने भेजा, उसी समय यह क्यों नहीं कहलवा दिया है, कि मैं तुमारा नहीं होता है, मैं उसी समय आग में जल करके अपनी काया को समाप्त कर देती, तो यह सब जो इतने लोग मर खब गए, मेरे कारण, वह सब सबनाश नहीं होता है, जो बात तो पहले भी कह चुकी थी, जब बन जाने के लिए मना किया था रामने, कि यह तो सामान इस्त्री के जी तुम बात कर रहे हैं, था मैं पौरुष सर्ख़ई हैं यह नहीं है, एक च्छोटे आदमी की तरह से, एक मांगुल्गी सी स्त्री की तरह से तुम बोल रहे हो, क्योंकि स्त्रीय की बात करती हैं, चरित परशंका होना, जो सामान जी नारिया हैं वे कर सकती है, यह बात सीता कहती है तो या तुनर शार्दूला क्रोध मेवान उवर्तता लगुनेव मनुशेना इस्त्रीत तुम्हेव पुरस करतम एक छोटे आदमी की तरह से इस्त्रीत ही तुमने सामने रख दिया तुमारे भी तर्जोग था लक्ष्मन यह सब नहीं सह पाए जो राम ने कहा और कोई अब मेरे लिए विकल्प नहीं है राम की इच्छा देखकर के लक्ष्मन ने भी चिता रची और सीता में जो अगनी थी उसमें वे प्रवेश कर गई यह सीता की अगनी परिक्षा का इतना प्रसंग है उसके बाद जो कुछ होता है वह एक सुपरनेचरल इलिमेंट जि लेते हैं यह सब प्रसंग है वह एक मिथक का भागे नो किक तक नो जो हमारे इतिहास में आता है उसका और लेकिन सिता की जो अगनी परिक्षा है वो वहीं है जहाराम की भी अगनी परिक्षा है राम भी एक अगनी परिक्षा से गुजर रहे हैं वह सब कहते हुए जो सिता के लिए उन्हें नहीं कहना चाहिए था सिता अपनी अगनी परिक्षा में खरी उतरती है वे राम को उतर दे रहा उस सोचने की बात ऑंहीं सोचने कि अनन या लोकि कि साहदारन प्रेम की बात वालमिकी ने और सीता दोनों के बीच में बताई है वो कितना जुलस गया इस अगनी परिक्षा में और कितना बचा रहा आगे जो अन्य रामायन है सुन्सक्रत में जो राम कथा कि सुन्सक्रत साहित थे में सीता की अगनी परिक्षा के प्रसंग है उन पर हम फिर चर्चा करेंगे धन्यवाद